अब देखिए, आज जो हम लोग कर रहे हैं वो हम लोग कर रहे हैं स्ट्रिंग। ढंग से सुनिएगा, वही बात मैं जो आपको हमेशा से कहते आया हूं, बाकी मर्जी मानने या नहीं मानने की आपकी रहती है कि आप अगर इन सभी वीडियोस को लाइन वाइज अगर आप देखेंगे तो कोई भी कंपटीशन, कोई भी MCQ, कोई भी टेस्ट आप इजीली क्लियर कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको MCQ कराता हूं, साथ में आपको थ्योरी करवा देता हूं। अब देखिए, सबसे पहली चीज स्ट्रिंग होती क्या है। स्ट्रिंग की अगर हम लोग बात करते हैं तो स्ट्रिंग कुछ भी नहीं है, स्ट्रिंग एक एरे है। किसका एरे है? कैरेक्टर का एरे है। और उसके बाद में स्ट्रिंग जो है वो हमेशा डबल कोटेशन में लिखी जाती है। जैसे कि मैंने लिखा प्रोग्रामिंग, डबल कोटेशन में लिखा। जो भी करेक्टर है वो प्रत्येक करेक्टर एक बाइट डेटा लेता है। तो ध्यान से सुनिएगा, प्रत्येक करेक्टर एक बाइट डेटा लेता है। चलिए, उसके बाद स्ट्रिंग हमेशा नल पर एंड होती है, स्लैश जीरो पर एंड होती है। नेक्स्ट अगर हम लोग आते हैं तो आखिर नल करेक्टर होता क्या है। नल करेक्टर की अगर हम लोग बात करें तो नल करेक्टर को हम लोग स्ट्रिंग टर्मिनेटर करेक्टर भी कहते हैं। इसको कैसे पहचाना जाता है? स्लैश जीरो के द्वारा पहचाना जाता है। अगर कोई पूछ ले कि उसकी आस्की वैल्यू क्या है तो उसकी आस्की वैल्यू जीरो है। और नल जो है वो स्ट्रिंग का भाग नहीं है। अगर आप स्ट्रिंग लेंथ से लेंथ अगर आप उसकी पता करते हैं तो हमेशा ध्यान रखना उस लेंथ में नल शामिल नहीं होता। देखिए काफी अच्छे MCQ इसमें बन रहे हैं। अगर आप सुन रहे हैं मेरी बात कि एक तो स्लैश जीरो पर शुरू होता है, एंड होता है। अगर कोई पूछ ले MCQ में उसके आस्की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। उसके बाद में क्या स्ट्रिंग लेंथ नल को शामिल करता है, स्ट्रिंग लेंथ नल को शामिल नहीं करता। अब आगे देखें, स्ट्रिंग का डिक्लेरेशन अगर हम लोग करने की बात करते हैं तो स्ट्रिंग को हम लोग कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं स्ट्रिंग के डिक्लेरेशन की। स्ट्रिंग डिक्लेरेशन की अगर बात करें तो स्ट्रिंग datatype जो है उसमें हम सी एच ए आर का उपयोग लेते हैं, करेक्टर करते हैं, स्ट्रिंग वेरिएबल का नाम लिखते हैं और उसका साइज लिखते हैं। जैसे कि मैंने लिखा character city thirty, character name twenty, character message fifty. चलिए आगे चलते हैं। अब है रूल क्या है सर, अगर हम स्ट्रिंग को डिक्लेयर करें तो क्या-क्या रूल उसके फॉलो होंगे। पहला, स्ट्रिंग करेक्टर एरिया एरे का जो वेरिएबल है उसमें सी identfier है। स्ट्रिंग का वेरिएबल का साइज देना जरूरी होता है, आप इस तरह से नहीं डिक्लेयर कर सकते।
अगर आपने ऐसे डिक्लेयर किया तो एरर आ जाएगी। अगर आप स्ट्रिंग को एज ए datatype अगर आप यूज करते हैं तो सच है जैसे c++ और java में तो सपोर्ट करता है स्ट्रिंग datatype, लेकिन जो हमारी c language है उसमें स्ट्रिंग keyword काम नहीं करता। अगर आप स्ट्रिंग keyword यूज करते हैं c++ में तो आपको header file string dot H लगानी पड़ती है। स्ट्रिंग से संबंधित अगर आप function यूज करते हैं तब भी आपको string dot H header file लगानी पड़ती है। चलिए आगे बात करते हैं। अगर आपने कहा कि सर हम लोग कैसे उसको इनिशियलाइज कर सकते हैं, कुछ तरीके मैं आपको बताता हूं। जैसे आपने कैरेक्टर एस टी आर लिखकर ऐसे डबल कोटेशन में आप लिख ले, कैरेक्टर एस टी आर 50 करके आप ऐसे भी लिख सकते हैं, साइज लिख के भी आप कम साइज का डिक्लेयर कर सकते हैं, आप लास्ट में नल लगा सकते हैं, और अगर आप साइज नहीं लिखना चाहते फिर भी लास्ट में नल लगा सकते हैं। अब अगर हम लोग आगे बात करते हैं तो स्ट्रिंग का एक छोटा सा प्रोग्राम आप लोग डिस्कस करेंगे। देखिए फिर मैं आपसे बात भी करूंगा comment बॉक्स में कि क्या कंडीशन है। जैसे मैंने कैरेक्टर ग्रीटिंग 6 लिखा और हेलो 0 से बंद कर दिया। अगर मैं उसको प्रिंट अप कराता हूं तो मैं परसेंटेज एस का उपयोग लूंगा ग्रीटिंग को प्रिंट कराने के लिए, और ये हेलो आपका प्रिंट हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं क्या क्या function सर इसमें होते हैं। एक होता है S T R C P Y string copy करने के लिए। मतलब क्या हुआ, स्ट्रिंग कॉपी कैसे करेगा? स्ट्रिंग कॉपी ऐसे करेगा कि ये एस वन में हाई को कॉपी कर देगा, एस वन में हाई को कॉपी कर देगा। S T R C A T work hard दोनों को कॉन्कैट कर देगा, जोड़ देगा। हाई और बाय रिटर्न माइनस वन, अगर पहले वाली स्ट्रिंग दूसरी स्ट्रिंग से छोटी होती है तो माइनस वन देगा। अगर मैं S T R L E N hi लिखता हूं तो स्ट्रिंग की लेंथ 2 की बता देगा। अगर मैंने एस टी आर रिवर्स किया हेलो को तो उल्टा कर देगा। S T R L W R करूंगा तो अगर कैपिटल में लिखा है तो स्मॉल लेटर में बदल देगा। S T R U P R लिखूंगा तो उसको अपर केस से बदल देगा। चलिए next S T R C P Y function पे हम दोबारा डिस्कस करते हैं कि क्या है S T R C P Y function. अब देखिए हम वन बाय वन function को सॉल्व करते हैं। सबसे पहला है S T R C P Y string copy. अगर आप पहले स्ट्रिंग को दूसरी स्ट्रिंग में कॉपी करते हैं, सिंपल, दूसरा S T R string S T R N C A T. आप चाहे तो आप ये भी बता सकते हैं कि किसको किसमें कॉपी करना है। तीन लिखा है, इसका मतलब तीन करेक्टर को कॉपी करेगा। चलिए अगला स्ट्रिंग कंपेयर। देखिए स्ट्रिंग कंपेयर function काफी बच्चे बार-बार पूछते हैं, मैं आज ढंग से आपको बता रहा हूं कि अगर पहली स्ट्रिंग दूसरी स्ट्रिंग से छोटी है तो माइनस वन देगा, पहली स्ट्रिंग दूसरी स्ट्रिंग से बड़ी है तो प्लस वन देगा, दोनों स्ट्रिंग अगर इक्वल है तो जीरो देगा। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। स्ट्रिंग की length S T R L E N string की लेंथ डालेंगे, स्ट्रिंग की लेंथ आ जाएगी। अब देखिए एक प्रोग्राम देख लेते हैं। अगर आप स्ट्रिंग को प्रिंट करेंगे तो परसेंटेज एस करके प्रिंट आप करवाएंगे, ये अपने आप स्लैश जीरो पर एंड होता है। चलिए अगर एक बात करते हैं loop चलाने की, तो loop को देखें कैसे चल रहा है। अगर आप स्कैनएफ कराते हैं तो कभी भी एम परसेंट लगाना जरूरी नहीं होता। ढंग से सुनिए, कभी भी एम परसेंट लगाना स्कैनएफ में जरूरी नहीं होता। अगर आप loop चलाते हैं तो आई जीरो से कब तक चलाते हैं, नल आने तक चलाते हैं। आप देखते हैं कि अब एक एक करेक्टर चेंज होगा, कब तक होगा, नल आने तक काउंट करके उसको काउंट कर लेगा। चलिए आगे देखते हैं। अगर आप पॉइंटर का यूज करते हैं तो आप पॉइंटर में सीधे वैल्यू को स्टोर करवा सकते हैं। ये देखिए पी के अंदर A B C D E करके स्लैश जीरो आ गया। आप चाहे तो करेक्टर एस खाली छोड़ के भी इस तरह से स्ट्रिंग को एलोकेट कर सकते हैं। अगर आपको ये बात समझ आ रही है तो comment बॉक्स में मुझे ओके लिखे, यस लिखे और अच्छे comment करें, और नहीं आ रही तो मुझे बताएं। अब देखिए उसके बाद में नेक्स्ट चीज देखिए, P बराबर मैं लिखा A, अगर मैंने पॉइंटर P बराबर ए बी सी लिखा और P बराबर मैंने लिखा तो P मतलब एरे का पहला एड्रेस उठाएगा। लेकिन स्ट्रिंग की एक विशेषता होती है कि वो पूरी स्ट्रिंग को उठा लेता है, एरे की तरह नहीं होता। जैसे आपने पॉइंटर विद एरे किया था तो अगर उसमें बात करते तो उसमें केवल पहला करेक्टर उठाता, ये पूरे सारे के सारे एबीसी उठा लेगा। जब आप P plus one करोगे तो BC उठा लेगा। बात समझ में आ रही है? बहुत जरूरी बात मैं आपको बता रहा हूं कि वैसे नॉर्मली P करने पर पॉइंटर टाइप का एरे लेने पर वो केवल A को दिखाता है, P plus one पे वो B को दिखाता है, P plus two पे वो C को दिखाता है। लेकिन स्ट्रिंग जिस जगह से शुरू होती है वहां से लेकर पूरे नाम को दिखा देती है। अगर आपको ये बात समझ में आई है तो लाइक बटन आप जरूर दबाएं। अब देखें लाइब्रेरी function की अगर आप लोग बात करते हैं कि कौन-कौन से लाइब्रेरी function है, तो S T R L E N, S T R C A T, S T R C M P, S T R C P Y. String length आप बिना अगर इसके करते हो तो आपने कहा कब तक चलेगा, नल आने तक चलेगा, तो वो स्ट्रिंग की लेंथ पता कर लेगा। क्यों? क्योंकि जैसे ही नल आएगा हमें पता लग जाएगा अभी स्ट्रिंग की लेंथ क्या है। इस प्रोग्राम को आपको देखना है कि पॉइंटर कब तक चल रहा है, नल आने तक चल रहा है, प्लस प्लस एन हो रहा है तो उसको लेंथ पता लग जाएगी। अगर आप दो स्ट्रिंग को जोड़ते हैं तो पहले आप पहली स्ट्रिंग को बढ़ाएंगे, फिर आप दूसरी स्ट्रिंग को उसके अंदर कॉपी करेंगे। कैसे करेंगे? इस तरह से करेंगे, प्लस प्लस पी किया, फिर दूसरे वाले को उसके अंदर क्या कर दिया आपने, कॉपी कर दिया। ये सारा काम मैंने किससे किया है? पॉइंटर से किया है। चलिए स्ट्रिंग कंपेयर वाला, अगर आपके पास दो स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग विद पॉइंटर से बता रहा हूं, तो आपने क्या करा, एस वन को भी चलाया, एस टू स्ट्रिंग को भी नल तक चलाया, एस वन के एड्रेस पे भी इंक्रीमेंट हो रहा है, एस टू के एड्रेस पे भी इंक्रीमेंट हो रहा है। फिर आप क्या पूछ रहे हैं, अगर पहली स्ट्रिंग दूसरी स्ट्रिंग से बड़ी है तो मैंने क्या बताया था, प्लस वन आएगा, छोटी है तो माइनस वन आएगा। सिंपल सी बात। स्ट्रिंग को आप कॉपी भी कर सकते हैं जैसा मैंने अभी आपको बताया था। और अगर आप सीधे function यूज करना चाहे तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। आप पर्टिकुलर इस तरह से एस टू प्लस एट की करेक्टर को एस वन प्लस टेन करेक्टर पर भी डाल सकते हैं। मतलब इतना हिस्सा ही स्ट्रिंग का, इतना हिस्सा कॉपी हो जाएगा। तो काफी अच्छी चीजें मैंने आज आपको स्ट्रिंग में बताई है। अगर आपको अच्छा समझ में आया है तो comment करें, शेयर करें, लाइक करें। लाइक बटन आप नहीं प्रेस करते, शेयर कभी भी नहीं करते। इतनी मेहनत करने का फायदा अगर आप नहीं देते तो मेहनत करने का भी मजा नहीं आता। तो आज के लिए इतना ही है। फिर हम लोग करेंगे MCQ इसी के बेस पर।